बोगनी पूर इस्तिर न्याले सिविल जज भोगनी कार्याले परिसर में जमाजब बारिज के चलते तालाव में तब्दील हो गया जिसके चलते न्याले के अधिकारी वाकर्वचारी वातकारी सहीद वकीलों को अनेक अठनायों का सामना उठाना पड़ रहा है जल निकासी का उचित प्रबंध ना होने की वज़े से न्याले परसर में घुटने तक पानी भर गया आपको बता दे कि लगभग 5 साल पहले जजजर हो चुकी बिल्टिंग के चलते न्याले सिबिल जजज भोगनी पूर का हस्तान अंत्रण यहां से लगभग 20 किलो मीटर दूर रामा वाई न्याले माती कोट में कर दिया गया था वहीं माती कोट की दूरी अत्यधिक होने के कारण वादकारियों और अने कठनाईयों का सामना करना पड़ रहा था लेकिन कुनार 25 अप्रेल से आइस थायरूप से नगर पालिका परशत के मिलन गेश्ट हाउस पुखराया में अदालत विदवत पूजा अर्चना के बाद चालू कर दी गई थी इसकी पीछे का उद्देश यही था कि बादकारियों को सस्ता वा सुलब नयाय दिलाना वा बैंच दूनों का करतावी बनता है बादकारियों को घर के समीप नयाय मिल सके लेकिन तेजबारिस होने के वज़े से न्याले परसर देखते देखते तलाव में तब्दील हो गया ब्यूरो रिपोर्ड आई पियर